डोडा के लाल द्रमन इलाके में कल शाम सुरक्षा बलो और आतंकियों के बीच मुठमेड होती है घात लगाकर आतंकी जो है वो जंगलों में बैटे हुए थे आपको बता दे कि कठुआ और डोडा में लगातर एक के बाद एक हमले के बाद आतंकी जो हैं अपनी जगए बदल रहे हैं और बार बार अपनी प्रेसेंस भी दिखा रहे हैं वो डोडा के घरे जंगलों और तसवीरों में आपको दिखाने की कोशिश कर रहें इस समय हम ग्राउंडड जीरों पे हैं और ग्राउंड जीरों पे आपको बता दें यह जो कच्छे मिट्टि के बने जो घर ईन गरों की ऐसे घरों की आतंकी जो है वह पनाह लंबे समय तक वो अपना गुजर बसर कर रहे हैं और लगातार वो अपनी प्रेजन दिखा रहे हैं तस्वीरों में आपको दिखा दे हाला कि यहां से आगे जाने की अनुमती हमें नहीं मिल रहे हैं आशू हमापको यहां से दिखाने की कोशिक करो कि किस तरीके से यहां पर पीच सड़क में सुरक्षा बलो ने अपनी गाड़ी से ये रास्ता बंद कर दिया है और यहां से आगे जाने की अनुमती नहीं है क्योंकि इलाके में लगातार जो है वो गोली बारी चल रही है देर रात से ही ताबर तोड फारिंग हुई और सुभा सवेरे से ही जो है वो फ प्लकुल हम टॉप पे हैं और यह इतनी यूची पहाड़ी है कि यही पहाड़ियां उधंपूर और यही पहाड़ियां कठुआ के साथ मिलती है इनका टॉप एक ही है और लग अलग अलग ग्रुपों में है और अलग-अलग गुरुप में रह के वो आपस में संपर्क में ये भी कहा जा रहा है कि जमू कश्मीर के जिला डोडा के कोटी सजान लाल द्रमन में एक बार फिर मिल्टेंट और स्कूर्टी फोर्सिस के बीच कल देर रात इंकॉंटर शुरू हुआ था फिलाल इस इंकॉंटर में अभी तक कोई भी अपडेट सामने निकल कर नहीं आया है लेकिन फाइरिंग जो है दोनु तरफ से बंद हो चुकी है और मैं आपको दिखाना चाहूँगा ये ग्रॉंट जिरो की विज्वल से न्यूज एटीन की टीम इस वकट ग्रॉंट जिरो पर है और ये लाल द्रमन का एरिया है और इन ही जंगलू में इसके बैक साइड में कल रात तकरीबन आड़ बजे हुआ था जब सिकूर्टी फोर्सिस को मिल्टेंडू की छुपने की इनफर्मिशन मिली थी और उस एरिया को पूरी तरह से काड़न किया गया था फिलाल मैं आपको बता दूँ यहां से आगे मीडिया को इजाज़त नहीं दी जा रही है इस कावर करने के लिए लेकिन न्यूज एटीन की टीम बिल्कुल ग्राउंड जिरो पर है और इस इनकॉंटर के अगर हम बात करेंगे जो अभी तक सामने आया है कल देर रात यह इनकॉंटर जारी रहा लेकिन फिलाल अभी तक जो इनफर्मिशन आई है अभी तक दोनु तरह स जो लाल द्रमन गादी कोटी का जो जंगल का एरिया है यानि फारेस्ट का एरिया है इसे पूरी तरह से गार्डन में लिया गया है और सिकोर्टी फोर्स एसोजी जमू कश्मिर पोलीस के जवान इन सभी एरियास में तैना आते ताकि मिलिटन यहां से बचन निकलने में काम अब ना हो न्यूज 18 नेटवर्क के लिए साजान लाल द्रमन से आतिफ लोन